ये आकाशवाणी का प्रसारण है विविध भारती।
Sangeet Sarita.
Sangeet Sarita में आज से हम एक श्रृंखला शुरू कर रहे हैं, Etawa Gharane Ka Sitar Vadan। तो आइए आज सुनते हैं इस श्रृंखला की पहली कड़ी। इसे प्रस्तुत कर रहे हैं प्रसिद्ध सितार वादक श्री Arvind Parikh।
आज हम लोग Etawa Gharane के ऊपर बातचीत करेंगे। कई लोग को ऐसा होगा कि ये Etawa घराना क्या चीज़ है, घराना क्या चीज़ है, Etawa क्या चीज़ है और Etawa घराना क्या करता आया है और किस चीज़ के लिए मशहूर है। सबसे पहले मैं ये बताऊंगा कि Etawa घराना सितार के लिए बड़ा मशहूर है और उसमें बड़े-बड़े लोग, बड़े-बड़े सितार वादक, बड़े उस्ताद लोग हो गए हैं, जिनकी वजह से ये घराने को कई दफ़ा Etawa घराना कहता है, कई दफ़ा इमदाद खानी घराना कहलाता है, कई लोग इनायत खानी घराना से भी उसको पुकारते हैं और हम लोग आजकल के ज़माने में उसको विलायत खानी घराना कहते हैं। लेकिन ये सब तो घराने की बातचीत हुई। Etawa एक बहुत बड़ा नामी शहर था, अब तो छोटा सा शहर है, छोटा सा गांव ही है मान लीजिए, उत्तर हिंदुस्तान में। हमने सुना है उधर इमदाद खान साहब का घर भी आज मौजूद है, हालांकि मैंने तो देखा नहीं है। वो शहर से इमदाद खान साहब और उनके पिता साहबदाद खां, उनके पिता तुराब खां वगैरह आए, इसलिए ये घराना Etawa घराने के नाम से मशहूर हो गया। अब सितार के लिए हम जब बात करते हैं, सितार का घराने के लिए बात करते हैं और सितार के Etawa घराने के लिए जो बात करते हैं, उससे पहले मेरा ख्याल है कि वो ज़रूरी होगा कि सितार क्या चीज़ है, कौन सा इंस्ट्रूमेंट है और इतना मशहूर, इतना पॉपुलर कैसे हो गया, क्यों हो गया, उसके बारे में थोड़ा सा बताना मैं समझता हूँ ज़रूरी है। अपने शास्त्रों में कहा गया है कि हमारे वहाँ चार किस्म के इंस्ट्रूमेंट्स, वाद्य गिने गए हैं। सबसे पहला जो वाद्य है वो प्लकिंग इंस्ट्रूमेंट कह लीजिए। प्लकिंग इंस्ट्रूमेंट्स में सितार है, सरोद है वगैरह इंस्ट्रूमेंट्स प्लकिंग इंस्ट्रूमेंट्स में आ जाएगा। दूसरी कैटेगरी जो है, दूसरी जो कक्षा है, उसमें बोइंग इंस्ट्रूमेंट्स आएंगे, जिससे हम गज से, जैसे दिलरुबा, एसराज, ताउस वगैरह, और आजकल के ज़माने में वायलिन भी कह लीजिए, सरंगी कह लीजिए, ये सब बोइंग इंस्ट्रूमेंट्स हो गए। तीसरी जो कैटेगरी है उसमें हम लोग ब्लोइंग इंस्ट्रूमेंट्स, जो फूंक से जो बाजे बजते हैं, जैसे कि शहनाई है, जैसे फ्लूट है, बांसुरी वगैरह, ये सब पढ़ेंगे ब्लोइंग इंस्ट्रूमेंट्स की कैटेगरी में। और चौथी जो कैटेगरी है वो परकशन कहलाती है। परकशन मतलब कि जिसको घन से हम लोग कोई चीज़ से बैंग करके जो आवाज़ निकलता है, जैसे कि तबला है, पखावज है, मृदंग है, ये सब बाजे परकशन इंस्ट्रूमेंट्स में पड़ेंगे। अब ये चारों में सितार जो प्लकिंग इंस्ट्रूमेंट है, सरोद जो भी प्लकिंग इंस्ट्रूमेंट है, सरंगी जो बोइंग इंस्ट्रूमेंट है, बांसुरी जो ब्लोइंग इंस्ट्रूमेंट और तबला तो है पॉपुलर, ये आजकल के ज़माने में काफ़ी सुनाई देते हैं। मैं सितार बजाता हूँ इसलिए शायद मैं प्रेजुडिस्ड होऊंगा, लेकिन मैं एक ज़रूर कहूँगा कि आजकल के ज़माने में सितार सबसे ज़्यादा पॉपुलर इंस्ट्रूमेंट है। ये कहने में आ, कोई हेजिटेशन नहीं है मेरे को। आजकल के जितने बड़े बड़े फेस्टिवल्स में आप देखेंगे, बड़े प्रोग्राम्स में या रेडियो स्टेशन के जो आर्टिस्ट लोग हैं उसमें भी देखेंगे तो सितार प्लेयर्स सबसे ज़्यादा मिलेंगे। इसका मतलब ये नहीं कि सितार ज़्यादा लोग बजाते हैं क्योंकि इसमें वो आसान है बजाना। ये ज़रूर है कि सरोद से शायद सितार बजाना आसान है, लेकिन एक हद के बाद कोई भी इंस्ट्रूमेंट बजाना मुश्किल है। शुरुआत में पर्दे हैं इसलिए आप सितार पे सरगम ज़्यादा आसानी से, फिरत ज़्यादा आसानी से कर सकते हैं, लेकिन एक एक लेवल के ऊपर, एक स्टेट के ऊपर पहुंच गए, उसके बाद गाना बजाना करना अब वो कोई भी इंस्ट्रूमेंट में मुश्किलात है। आप मानेंगे कि गाने बजाने में दो चीज़ होती है, एक क्या बजाना और एक कैसे बजाना। क्या गाना और कैसे गाना, what and how, matter and manner.
अब ये जब बजाने की बात आती है तो हम मैनर के ऊपर या कैसे के ऊपर निगाह डालते हैं। मतलब कैसे बजाने के लिए सितार शायद आसान ज़रूर होगा सरोद से, लेकिन क्या बजाना की जब बात आती है, जब तो सभी इंस्ट्रूमेंट इतने ही मुश्किल होते हैं, क्योंकि उसमें फिर क्या बजाना वो बजाने वाले की कैपेसिटी के ऊपर, उसकी क्रिएटिविटी या इसकी एबिलिटी के ऊपर, उसकी म्यूजिकलिटी के ऊपर ये सब बातें चली जाती है। और सबसे बेहतर, सबसे इम्पॉर्टेंट जो बात है वो यही है कि उसकी तालीम के ऊपर। ये जहाँ तक तालीम नहीं होगी वहाँ तक क्या बजाना ये मुश्किल मेरा तो ख्याल आता ही नहीं है। कैसे बजाना लोग ज़रूर मेहनत करके, रियाज करके, सुन करके ले कर ले सकते हैं, लेकिन क्या बजाना वो बड़ा मुश्किल होता है। तो सितार धीरे धीरे बरसों से उस, उसके ऊपर रिसर्च हुआ, तो आज ये कहना मेरा ख्याल है कुछ ज़्यादती नहीं होगी कि वो बड़ा वर्सेटाइल इंस्ट्रूमेंट है, हर पहलू उसमें हम पेश कर सकते हैं गाने बजाने की। बड़ा पॉपुलर तो है ही, मैंने जैसे कहा, मैच्योर भी बहुत इंस्ट्रूमेंट है, सेल्फ कंटेन्ड है, मतलब हर किस्म की जो गायकी है वो उस पर पेश कर सकते हैं। हम ध्रुपद अंग की गायकी भी पेश कर सकते हैं, हम ख्याल अंग की गायकी भी पेश कर सकते हैं। लाइट क्लासिकल में जैसे ठुमरी, कई लोग इवन टप्पा बजा ले सकते हैं सितार के ऊपर। हर किस्म की जो गायकी है वो सब सितार के ऊपर पेश कर सकते हैं। और इस तरीके से कहें तो वो बड़ा कंप्लीट इंस्ट्रूमेंट है। इसका मतलब ये नहीं कि दूसरे नहीं हैं, ज़रूर दूसरे भी होंगे। मैं सितार बजाता हूँ इसलिए सितार के बारे में ज़रूर कहूँगा कि एक बड़ा कंप्लीट इंस्ट्रूमेंट जाकर के पैदा हुआ है और इसी वजह से वो बहुत पॉपुलर भी है और उसके अंदर काफ़ी स्टाइल्स वगैरह भी बनी है। इतना कहने के बाद मेरा ख्याल है ये भी सोचना ज़रूरी है कि भाई कब बना ये साज़, इसकी इजाद कब हुई और किसने बनाया, कब बनाया वगैरह। ज़्यादातर लोग यही मानते हैं हज़रत अमीर खुसरो करके बहुत बड़े एक म्यूजिशियन, पोएट, हिस्टोरियन वगैरह हो गए, थर्टीन सेंचुरी में हो गए, ऐसा लोगों का कहना है। और अलाउद्दीन खिलजी के ज़माने में उनका काफ़ी नाम हुआ। उन्होंने काफ़ी ब्रजभाषा में पहेलियाँ भी लिखी है, कवित लिखे हैं वगैरह। और ये कहा कहा जाता है कि उन्होंने सितार बनाया, ख्याल भी उन्होंने बनाया। कई लोगों का ये कहना है कि तबला भी उन्होंने ईजाद किया। कव्वाली जो गाते हैं उसमें काफ़ी कव्वाली में नई नए कॉम्पोजिशंस उन्होंने किए वगैरह। करीब 30-40 सालों में ये जो थियरी है उसके बारे में काफ़ी सोच विचार हुआ।
और कई लोगों ने कुछ कहा, कई लोगों ने कुछ कहा करके तीन बेसिकली तीन थियरीज, तीन मत बने हैं इसके सितार के इजाद के बारे में, उसके ओरिजिन के बारे में। एक मत तो जैसे मैंने पहले ही कहा कि अमीर खुसरो ने सितार बनाया, हज़रत अमीर खुसरो ने सितार बनाया तो थर्टीन सेंचुरी में, वो एक एक मत है। दूसरा मत ये है कि भाई नहीं, ये तो हमारा पुराना साज त्रितंत्री वीणा जो थी उसी के ऊपर से बना है सितार का। मतलब ये है कि आज से करीब हज़ार साल, पंद्रह सौ साल पहले का साज बना हुआ है। ये कोई आ, मुस्लिम रूल जब जब इंडिया में आया उसके बाद जो बना है, मतलब 1000 एडी की बाद बना है, ये बात सही नहीं है। लेकिन हमारा तो बहुत पुराना साज है और जो वीणाएँ थी, क्योंकि जितने भी तंत्र वाद्य थे वो सबको वीणा ही कह, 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 कहते थे हम एक ज़माने में। तो किन्नरी थी, चित्रा थी, इस तरीके से एकतंत्री थी, शततंत्री थी, लेकिन एक त्रितंत्री थी, तीन तार वाली वीणा। तो सह तार मतलब सह मतलब तीन और तार तो तार है ही, तो तीन तार वाला बाज मतलब त्रितंत्री वीणा, इस आ, मत से कई लोग मानते हैं। तीसरा मत जो आजकल के ज़माने में ज़्यादा लोग मानने लगे हैं वो ये है कि वो अठारह शब्द सेंचुरी में एक फ़कीर खुसरो खां करके बड़ा म्यूजिशियन हो गए दिल्ली में। वो कहते हैं कि वो फ़कीर खुसरो खां उनको कहलाते थे, इस वजह से उनका नाम और अमीर खुसरो का नाम मिक्स हो गया। तो इस वजह से कई लोग ने ये फ़कीर खुसरो का बनाया हुआ साज अमीर खुसरो ने बनाया है, ऐसा कहना शुरू हो गया। और एक मुहावरे की वजह से और जो हम लोग एनेक्डोट्स कहते हैं, किंवदंती कहते हैं वगैरह, उस हिसाब से अमीर खुसरो का नाम ज़्यादा प्रचार हो गया। अब सदारंग जो बहुत बड़े ख्यालिए थे, जिन्होंने एक नया अंग शुरू किया, वो सदारंग के भाई थे, ऐसा लोग का मानना है, फ़कीर खुसरो खां, और उन्होंने एटीन सेंचुरी में ये सितार बनाया, ऐसा मानना है। अब ये हम दूसरी तरीके से देखें कि भाई आज से जो बजाने वाले सितार है, जैसे हमारे विलायत खान साहब हमारे उस्ताद है, उनके फादर इनायत खान साहब है, उनके फादर इमदाद खान साहब है, उनके फादर साहबदाद खान साहब है, उनके फादर तुराब खान है वगैरह, इस तरीके से भी जो हम जाते हैं तो 200-250 साल तक ही जा सकते हैं। उससे आगे कोई ज़्यादा ऐसा हिस्टोरिकल कोई प्रूफ नहीं मिलता है कि सितार उससे पुराना ज़्यादा 250 साल से होगा। या ऐसे पेंटिंग्स के अंदर, स्कल्पचर्स के अंदर कहीं भी सितार के बारे में ऐसा कोई जिक्र मिलता नहीं है कि 250 साल से ज़्यादा पुराना हो सके। मतलब ये है कि आज से 800 साल पुराना जो साज होता तो थर्टीन सेंचुरी से लेकर के एटीन सेंचुरी या करीब 500 साल के जो अरसा हो गया, उसके अंदर कहीं ना कहीं उसका प्रूफ तो मिलना ही चाहिए। अमीर खुसरो ने भी अपने जो इंस्ट्रूमेंट बनाए, अपने जो अलग अलग म्यूजिकल कंट्रीब्यूशंस जो उनके रहे, उसके, उसमें भी कुछ जिक्र नहीं है सितार का। उनके बाद फ़कीरुल्लाह वगैरह ने जो लिखा उनके लिए, उसमें भी कोई जिक्र सितार के बारे में अमीर खुसरो ने बनाया है ऐसा नहीं है। और कई वेस्टर्न राइटर्स ने जो लिखा है उसमें भी ये कोई जिक्र मिलता नहीं है। तो ये हर तरीके से जो हम देखें तो ये मानना पर ज़रूरी हो जाता है कि सितार बहुत पुराना, मतलब 200, 250, 300 साल से ज़्यादा पुराना साज नहीं है। और हज़रत अमीर खुसरो ने नहीं बनाया करके फ़कीर खुसरो ने खान ने बनाया है एटीन सेंचुरी में। यही आजकल के ज़्यादा लोग म्यूजिकोलॉजिस्ट और सितार जो नूतन मॉडर्न जो सितार प्लेयर्स है वो वैसा मानते हैं। तो यहाँ ही आज का हम एपिसोड ख़त्म करते हैं और हम कहेंगे कि सितार के बारे में हमने बात करी, सितार के ईजाद के बारे में बात करी। नमस्कार।
Etawa Gharane का सितार वादन। Sangeet Sarita में आज आपने इस श्रृंखला की पहली कड़ी सुनी। इसे प्रस्तुत कर रहे थे प्रसिद्ध सितार वादक श्री Arvind Parikh.
विविध भारती के संग्रहालय से प्राप्त इस कार्यक्रम की प्रस्तुतकर्ता Chaya Ganguli.